हमारी दुनिया मिस्टिरियस चीजों से भरी हुई है और इसमें बहुत कुछ अजीब सा होता रहता है जो कभी कभार ही देखने को मिलता है इस वीडियो का सोर्स ओफ ओरिजिन तो नहीं पता मगर ये वीडियो किसी घर की है जहां पर ये अजीबो गरीब क्रियेचर कैद किया गया है इसका मुव नाक और इसकी आँखें किसी को भी डरा सकती है और सबसे ज्यादा डरावनी इसकी आवाज है अगर ये क्रियेचर रियल है तो बहुत ही ज्यादा डरावना है और अगर ये कोई मेक अप है तब भी कमाल है आपको क्या लगता है गोश्ट इन्वेस्टिगेटर कासा डोरेश डास सोमराज एक रात एक अबेंडेंड और हांटेड प्लेस को जो की एक जंगल में बना हुआ था एक्स्प्लोर करने जाते हैं यहाँ पहुँचकर इन्हें कुछ आवाजे आती है मगर कोई नहीं होता इसके बाद एक दूसरे रूम से भी कुछ आवाजे आती है मगर रूम में भी कोई नहीं होता इसके बाद यह यहाँ रहने वाले शैतानी शक्ति को बुलाने के लिए एक रिटूल करते हैं और यह इसमें काम्याब भी हो जाते है इसके बाद यहां जो भी था वो इनके सामने आ ही जाता है तो क्या यही वो शैतान था जो यहां रहता है जिसके बारे में आस पास के अलाके में काफी अफ़ाहें फैली हुई थी आपको क्या लगता है यह विडियो डार्क गोस्ट पेरानॉर्मल नाम के यूट्यूब चैनल पर शेयर की गई थी इनकी टीम एक दिन वर्ल्ड वार टू में जर्मन्स द्वारा इस्तिमाल किये गए एक स्कूल को एक्स्प्लोर करने जाते हैं जो अब अबेंडेंड और हांटिड हो चुका था अंदर जाने से पहले ये इस हाउस का ड्रोन से एक्स्प्लोरेशन करते हैं साफ देखा जा सकता है कि हाउस की क्या हालत है लोकल्स का कहना है कि यहां कुछ तो अबनॉर्मल है अभी कुछ महीनों पहले ही यहां खुद पखुद आग लग गई थी और उसके बाद से यहां कोई हलचल नहीं होती है यह यहां रहने वाले इस्प्रिट से पूछते हैं कि क्या वो आग तुमने लगाई थी तब जवाब हां में आता है दूसरी तरफ हां उसके एक हिस्से में लगे हुए कैमरा में यह रिकॉर्ड होता है तोनों रूम्स के डोर खुद पखुद खुद खुज जाते हैं इसके बाद एक रूम में यह होता है आप दोबारा इस अजीवो गरीब घटा को देखिए क्या इसे किसी भी तरह से क्रियेट किया जा सकता है मुझे तो ये एक रियल पैरानॉर्मल इंसिडेंट लगता है ये वीडियो एक स्टूर के पीछे वाले हिस्से में लगे सेकुरिटी कैमरा की फुटेज है जहां शायद किसी तरह की कोई पैकिंग की जाती है ये दो लड़के यहां काम कर रहे हैं अचानक यहां रखा एक स्टूल खुदबखुद मूव करता है एक दो बार तो ये लोग इसे एग्णोर कर देते हैं मगर स्टूल है की मानता ही नहीं और फिर वही होता है जिसे देखकर ये लोग यहां से गिरते पढ़ते भाग जाते हैं वैसे अपनी अपनी हिम्मत है अगर सच में ही इन्हें कोई भूत या जिन दिख जाए तब इनका क्या हाल होगा जो एक स्टूल के मूव होने से ही इतना डर गए थे ये वीडियो एक मस्जित में लगे सिक्रिटी कैमरा की 28 अक्टूबर 2021 की रात के लगबग 3 बसकर 27 मिनट की रिकोर्डिंग है आप देख सकते हैं मस्जित पूरी तरह से खाली है सिवाए इस वाइड ड्रेस्ट एंटिटी के आप इसकी चाल देखिए जो की बहुती अजीवो गरीब है वैसे कहते हैं कि मस्जित में रात को जिन नमाज पढ़ने आते हैं तो क्या ये कोई जिन है जो यहाँ नमाज पढ़ने आया है आप इस बारे में क्या कहेंगे कमेंट करके अपनी राय जरूर शेयर करें